Shri Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि भूल कर भी मकर संक्रांति वाले दिन आप लोगों को क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। 2019 में मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाई जाएगी। मकर संक्रांति इस बार अमृत सिद्धि, सर्व सिद्धि और रवि योग में मनाई जाएगी। इस दिन अश्वनी नक्षत्र भी रहेगा, जो कि बहुत मंगलकारी माना जाता है। खास बात यह है कि 14 जनवरी की रात दो बजकर बीस मिनट पर सूर्य के धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करने से संक्रांति का पुण्यकाल 15 जनवरी को ही रहेगा। इस दिन सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण होंगे और खरमास का समापन हो जाएगा। कई स्थानों पर लोग 14 जनवरी की शाम को ही पवित्र नदियों में स्नान करना शुरू कर देंगे। तो आइए जानते हैं कि मकर संक्रांति वाले दिन आप लोगों को क्या-क्या कार्य भूल कर भी नहीं करने चाहिए। शास्त्रों के मुताबिक इस दिन घर की औरतों को अपने बाल नहीं धोने चाहिए, पेड़ पौधों की कटाई छटाई भी नहीं करनी चाहिए, गलती से भी लहसुन, प्याज और मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन चावल और मूंग दाल का सेवन करना शुभ माना जाता है। मकर संक्रांति पर हर तरह के नशे से दूर रहना चाहिए, जैसे कि अल्कोहल और स्मोकिंग इत्यादि से भी बचकर रहें। इसके अलावा अपनी वाणी पर भी संयम बरतें और अपनी वाणी को पवित्र रखें एवं किसी के बारे में बुरा ना कहें। इस दिन सूर्य देव की पूजा अर्चना करने का विधान दिया गया है शास्त्रों के अनुसार। तो अगर आप उनकी कृपा पाना चाहते हैं तो सूरज ढलने के बाद अन्न का सेवन ना करें। बहुत लोगों की आदत होती है कि सुबह ही उठकर बेड टी पीते हैं। कोशिश करें कि इस दिन सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर अपनी पूजा पाठ निपटाकर एवं सूर्य भगवान को अर्घ देने के बाद दान दक्षिणा अवश्य किसी को दें और उसके बाद ही अपना भोजन करें। इस दिन अगर घर पर कोई साधु संत या भिखारी आ जाए तो उसे अपने घर से खाली हाथ नहीं जाने देना चाहिए। इससे आप लोगों को लाभ मिलेगा अगर आप उनको दान दक्षिणा देकर अपने घर से विदा करते हैं तो। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।